Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi maths classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे Class-8 में जो चैप्टर नंबर 14 है Mensuration. हमने इसकी Worksheet नंबर 1 कंप्लीट कर ली है। अब हमने इसकी Worksheet नंबर, अ, 2 स्टार्ट की हुई है। Worksheet-2 में क्वेश्चन नंबर 1 मैं इससे पहले वाली वीडियो में आपको कंप्लीट करवा चुकी हूँ। अब हम Worksheet-2 में उसका क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 की एक बार स्टेटमेंट देख लेते हैं क्या है। Find area of the following polygons. अब आपको यहाँ पर पॉलीगन्स दिए हुए हैं। फर्स्ट पार्ट में तो ये है, ठीक है, और सेकंड पार्ट में मैं आपको दिखा देती हूँ। सेकंड पार्ट में आपकी ये इस टाइप की फिगर है। आपको दोनों ही फिगर्स का क्या निकालना है, एरिया निकालना है। तो अब यहाँ से देखें, हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पास ये, आपको पहले देखना है कि ये फिगर है तो ये क्या है, पॉलीगन है। यहाँ पर पॉलीगन क्या होता है, देखो, ए, ए, एक क्लोज फिगर होती है जिसकी, अ, आपकी <clears throat> 3 या उससे ज-, ज़्यादा साइड्स हों। ठीक है, तो मुझे यहाँ से फाइंड करना है एरिया ऑफ, आप सिंपल जो फिगर है कंप्लीट उसका नेम लिखें। ठीक है, तो आप यहाँ से देखें आपके क्या है figure, P Q R S T, और टी से वापस पी पर आ जाते हैं। तो आप सिंपल फिगर है जो, आप सिर्फ उसका नेम लिखें। पी फिगर कहाँ से स्टार्ट होती है, P Q R S T. ठीक है, आप इसको पेंटागन लिखना चाहते हैं पेंटागन लिखें, या आप डायरेक्ट इसका नेम भी लिख देंगे कि P Q R S T, तो भी आपका ठीक होगा। Area of P Q R S T. ठीक है, आप पेंटागन लिखना चाहें तो पेंटागन भी लिख सकते हैं, area of pentagon P Q R S T. ठीक है, देखो P Q R S T, last point T आया और टी से वापस पी पर ही आएंगे, तो दोबारा पी नहीं लिखेंगे। ठीक है, तो अभी हमारा वैसा ही क्वेश्चन है जैसे इससे पहले वाले हमने क्वेश्चन नंबर 1 का थर्ड पार्ट किया था। हम इसमें क्या करेंगे, नीचे वाले फिगर को छुपा दें तो ऊपर एक ट्रेपीजियम नजर आएगा। ऊपर हम ट्रेपीजियम का एरिया अलग निकालेंगे और नीचे वाले ट्रायंगल का एरिया अलग निकालेंगे और दोनों को क्या कर देंगे, ऐड। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे area of trapezium, area of trapezium, trapezium का नेम क्या है, नीचे वाले को छुपा लें तो हमारा ऊपर एक ट्रेपीजियम है जिसका नेम है P R S T, P R S T plus area. ठीक है, आप सिंपल ए आर भी लिख दोगे, एरिया ट्रायंगल, नीचे वाले जो ट्रायंगल है उसका नेम क्या है, पी क्यू आर, आर से वापस पी पर चले जाएंगे तो पी क्यू आर। ठीक है, पी क्यू आर। ठीक है, अब हम यहाँ पर लिखेंगे हमारा जो ट्रेपीजियम है उसका एरिया क्या होता है हमारा, one by two into sum of parallel side, sum of parallel sides into height, ठीक है, एक, एक तो ये आएगा एरिया, ये तो हमारा आया है ट्रेपीजियम का, प्लस ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, one by two multiply base multiply height, B for base and H for height, ठीक है। पूरा लिखना चाहते हैं पूरा लिख दें, बेस मल्टीप्लाई हाइट, ठीक है। तो अब आप यहाँ से देखो वन बाई टू इंटू, अब आप यहाँ से देखो सम ऑफ पैरेलल साइड, ठीक है। अब आप चाहो तो यहाँ पर पैरेलल साइड्स बता दो आपकी कौन कौन सी हैं, यहाँ से इसको छुपा लो। ऊपर वाली साइड है टी एस और नीचे वाली है पी आर, तो आप लिखोगे T S plus P R, T S plus P R into height क्या आएगी, हाइट आएगी यहाँ से टी यू, ठीक है, टी यू। आप सीधी वैल्यू भी पुट कर देंगे तो भी सही माना जाएगा, ठीक है। वन बाई टू इंटू, अब नीचे वाली ट्रायंगल है, ठीक है, ये अभी इस नीचे वाली ट्रायंगल की बात हो रही है, तो बेस तो बनेगा पी आर और इसके ऊपर परपेंडिकुलर आया है क्यू वी, ठीक है, तो बेस तो आएगा पी आर इंटू हाइट आ जाएगी आपकी क्यू वी, हाइट ही बोलेंगे इसको परपेंडिकुलर, ठीक है। तो अब हम यहाँ से इसमें वैल्यू पुट करते हैं वन बाई टू इंटू, अब आप देखो टी एस कितना है, टी एस आपके क्वेश्चन में है सिक्स और पी आर है टेन, मतलब six plus ten, six plus ten into, और ये जो टी से यू है ये आपका है four plus one by two, अब आप यहाँ देखो पी आर आपका कितना है क्वेश्चन में टेन और ये परपेंडिकुलर है फाइव, तो ten into five, ten into five, ठीक है। बस अब हमें क्या करना है, ये जो कैलकुलेशन वाला वर्क है हमें सिंपल सिर्फ इसको सोल्व करना है। One by two into six में टेन ऐड कर देंगे तो सिक्सटीन इंटू फोर प्लस, यहाँ से इसको कैंसिल कर लो, टू वन ज़ार टू, टू फाइव ज़ार टेन, तो फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव, ठीक है, टू वन ज़ार टू, टू एट ज़ार सिक्सटीन, ठीक है, एट फोर ज़ार थर्टी टू प्लस इसमें ये वाला ट्वेंटी फाइव हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो अब आपको थर्टी टू में ट्वेंटी फाइव ऐड करना है, तो ये कितना आएगा, मेरे पास नीचे जगह नहीं है, ठीक है, पेपर मेरा यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, शीट यहाँ ख़त्म हो रही है, तो मैं इसको यहाँ लिख रही हूँ। आपके पास जगह होगी तो आप इसके नीचे ही लिख लेना, five plus two seven, three plus two five, ठीक है। तो हमारा आंसर आता है फिफ्टी सेवन, ठीक है, और हमारी सारी ही यूनिट सेंटीमीटर में है, तो हम यहाँ से लिख देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। एरिया है वो हमेशा स्क्वायर यूनिट्स में होता है, तो आप ऊपर पावर टू लिखोगे। अगर आप पेपर में ये पावर टू लिखना भूल जाओगे तो आपको, अगर आपका ये क्वेश्चन मान लीजिए आपका टू मार्क्स में आता है तो हाफ मार्क आपका सिर्फ इसी चीज़ का डिडक्ट हो जाएगा कि आपने यहाँ स्क्वायर यूनिट नहीं लिखा है, ठीक है, ये स्क्वायर, तो इसको ध्यान से याद रखें, ठीक है। तो आपका ये फर्स्ट पार्ट हो गया। नेक्स्ट अब हम करेंगे सेकंड पार्ट, ठीक है। यहाँ से आपको यहाँ एक बार देखने में तो ये लग रहा होगा कि फिगर काफ़ी बड़ी सारी हो गई है ये, ठीक है, तो इससे इसको देख के डरना नहीं है, क्वेश्चन बहुत ईजी है। तो अब हम यहाँ से करेंगे area ऑफ। पहले तो आपको कंप्लीट फिगर देखनी है कि ये फिगर है क्या कंप्लीट। आप यहाँ से देखो, कहीं भी एक पॉइंट से स्टार्ट करो, ए से जाओगे बी पर, बी से C, C to D, D to E, E to F and F to A. तो आपको पहले तो ये देखना है कि इसमें लाइन सेगमेंट्स कितने हैं, one two three four five and six, six हैं। तो सिक्स साइड वाले आपको पता होना चाहिए कि सिक्स साइड्स हों तो आप उसको क्या बोलोगे, आप उसको बोलते हो हेक्सागन, ठीक है। आपने सेवन्थ क्लास में पढ़ा होगा, फोर साइड वाले को क्वाड्रिलेटरल, फाइव साइड वाले को पेंटागन, सिक्स साइड वाले को हेक्सागन, सेवन वाले को हेप्टागन, एट वाले को ऑक्टागन, नाइन वाले को नोनागन, ठीक है, और टेन साइड्स वाले को डेकागन बोलते हैं। तो आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। अब आपको मैं यहाँ बता रही हूँ एरिया ऑफ ये जो कंप्लीट फिगर है इसका नेम लिखेंगे हम, वो क्या आएगी, ए से हम चले A B C D E F और वापस ए पर आ जाएंगे। तो हम इसको पहले इसका नेम लिखेंगे, ए से स्टार्ट हुए A B C D E and F, ठीक है, A B C D E F, F से वापस ए आएंगे तो ए दोबारा नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब आप देखो आप इसको कैसे ब्रेक करोगे, ये जो आपकी पूरी कंप्लीट फिगर आपको इसको ब्रेक करना है, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो, मान लीजिए कि अगर देखो आपको ऐसे चूज़ करना है कि आपके कौन सी फिगर, ऊपर वाली एक ट्रायंगल नज़र आ रही है, ठीक है, ट्रायंगल में बेस भी दिया हुआ है फाइव और हाइट भी दी हुई है टू, ठीक है, मीन्स एक ट्रायंगल ये निकाल लें, ठीक है, इसमें क्या प्लस कर देंगे, ये जो दूसरी ट्रायंगल है इसका बेस सेवन है और हाइट फोर है, दूसरी मतलब ये वाले ट्रायंगल प्लस ये वाले ट्रायंगल, ये आपकी थर्ड है, सेवन बेस है और हाइट आपकी फोर है, ठीक है, प्लस ये आपकी ये फोर्थ ट्रायंगल। आप एक तो आपका मेथड ये है ट्रायंगल, देखो जिसमें मैं फिगर रख रही हूँ, triangle one plus triangle two plus area triangle three plus area triangle four की आप चारों ट्रायंगल का अलग अलग एरिया निकालें और आप उसको क्या कर दें, ऐड। एक तो मेथड ये है, ठीक है, या फिर अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो ठीक है, एक ऊपर ट्रायंगल है जो मैंने ऊपर वाली ऐसे दिख रही है आपको, ठीक है, एक यहाँ नीचे ट्रायंगल है, दो ट्रायंगल तो ये होगी। अगर आप इन दोनों को यहाँ से छुपा देंगे तो बीच में आपको एक क्वाड्रिलेटरल नज़र आ रहा होगा, ठीक है। आप मैं यहाँ से इनको छुपा देती हूँ यहाँ से, ठीक है, यहाँ से ऐसे, तो आपको ये बीच में क्वाड्रिलेटरल नज़र आ रहा होगा, ये इसका डायगनल और डायगनल के ऊपर इस पॉइंट से ये परपेंडिकुलर और इस पॉइंट से ये परपेंडिकुलर। तो आप चाहो तो दोनों मेथड से कर सकते हो, एक ऊपर वाले ट्रायंगल का निकाल लो, नीचे वाले ट्रायंगल का निकाल लो और बीच वाले क्वाड्रिलेटरल का निकालो, तीनों को ऐड कर दो, वन टू और ये थर्ड, ठीक है। आपको जो भी इजी लगे आप उस हिसाब से कर लेना, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख रही हूँ one by two area triangle, कौन सी, ओ सॉरी वन बाई टू नहीं लिखना है, सिंपल मैं अभी फ़िलहाल तो आपको लिखना है आप एरिया कौन सी ट्रायंगल का ले रहे हैं, ठीक है। ऊपर वाले ट्रायंगल का ले रहे हैं तो इस वाले ट्रायंगल का नेम आएगा डी ई एफ, ठीक है, D E F plus next हम लिखेंगे एरिया अब मैं तो क्वाड्रिलेटरल के हिसाब से कर रही हूँ क्योंकि हमने इस वाली वर्कशीट में क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालना सीखा है, तो मैं उसके हिसाब से कहूँगी। ये जो अब आपको यहाँ पर ये क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है, ठीक है, इसका नेम क्या आएगा, आ, ऐसे देखो, ठीक है, यहाँ से अभी आपको जो दिख रहा है ये B C D E F और वापस, ठीक है, ऊपर वाले और नीचे वाले ट्रायंगल को छुपा दो तो ये बीच में जो काइट सा नजर आ रहा है बी सी डी एफ और फिर वापस। तो आप लिखोगे एरिया क्वाड्रिलेटरल, नेम क्या आएगा उसका, ऊपर वाली और नीचे वाले को छुपा दो, बी सी डी एफ और वापस B, B C D F plus area. अब सिंपल देखो ये वाली ट्रायंगल हो चुकी है, यहाँ से ये वाला क्वाड्रिलेटरल हो चुका है, अब सिर्फ ये नीचे वाले triangle, area triangle A B F, ठीक है। आपको मैं एक चीज़ और बता दूँ, आप इसको थोड़ा सा और किस तरीके से कर सकते हो, थोड़ा सा समझने के लिए आप इस वाले ट्रायंगल में अलग कलर कर दो, ये जो क्वाड्रिलेटरल है इसमें अलग कलर कर दो और नीचे वाले ट्रायंगल में अलग कर दो, जिससे आपको थोड़ा सा ईजी रहेगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो area triangle D E F, triangle का एरिया होता है one by two into base into height, ठीक है। तो वन बाई टू, अब बेस आप देखो, मैं इसको छुपा देती हूँ, इस वाले ट्रायंगल में बेस आपका क्या आएगा, एफ डी और हाइट आएगी ई, यहाँ पर पॉइंट नहीं दिया हुआ है आपकी इसमें, ठीक है। आप सिंपल इसकी फिर आप सिंपल ऐप ऐसे लिखो, one by two into base into height ऐसे लिख दो, प्लस, क्योंकि इसमें ना पॉइंट्स के नेम नहीं दिए हुए हैं, या तो आप ऐसा कर सकते हो कि पॉइंट के नेम नहीं दिए हैं तो आप अपनी मर्जी से लिख लेना, ठीक है, मैं अभी करवा दूंगी आपको। एरिया यहाँ पर हमारा क्वाड्रिलेटरल है, क्वाड्रिलेटरल का एरिया क्या होगा, वन बाई टू, यहाँ से डायगनल आएगा one by two diagonal into height one plus height two. अभी अभी हमने ये वर्कशीट जब हम टू कर रहे थे उसका क्वेश्चन वन में ही हमने पढ़ा था, ठीक है। और यहाँ से ट्रायंगल है, ट्रायंगल का एरिया होता है one by two into base into height, ठीक है। अब हम यहाँ से वैल्यू लिखेंगे वन बाई टू। अब बेस देखो यहाँ से, अब आपका एफ डी तो बेस बन जाएगा ऊपर वाले ट्रायंगल में, एफ से D, F D into height आपको देखनी है, ई से यहाँ पर आना चाहिए यहाँ, लेकिन आपका कोई पॉइंट नहीं लिखा हुआ है तो यहाँ पर मैं वी पॉइंट लिख रही हूँ, उसको कुछ बुक में भी कुछ वी टाइप का सिंबल है, ठीक है, तो इस पॉइंट को मैं वी लिख देती हूँ। तो यहाँ से आ जाएगा ये <clears throat> F V, no sorry E V, ये आपकी हाइट आ जाएगी, प्लस एक सेकेंड, वन बाई टू इंटू, अब आपको देखना है डायगनल, ठीक है, ये जो आपकी ये वाली फिगर है इसमें डायगनल है आपका एफ सी, ठीक है, into height one plus height two, ठीक है। तो हाइट वन तो आपकी आएगी डी आई प्लस यहाँ से आएगी बी एच, ठीक है, plus one by two into base. अब आपको ये जो नीचे वाले ट्रायंगल है ये, इसमें आपका बेस तो आएगा एफ बी, बेस ये वाला क्यों बनेगा, क्योंकि यहाँ से ए पॉइंट से यहाँ पर परपेंडिकुलर यहाँ पर आकर मिला है, तो एक पॉइंट से जब परपेंडिकुलर जिस लाइन सेगमेंट पर आकर मिलता है वो आपका बेस होता है एफ बी, और इंटू हाइट आपकी आ जाएगी ए, यहाँ पर ए से जी, ठीक है। वैसे तो देखो ये कोई इतना मुश्किल नहीं है ये चीज़ें लिखनी, क्योंकि फिगर में से देखते जाओ और उनको लिखते जाओ, ठीक है। अब यहाँ से देखो इसमें हम लिखेंगे वन बाई टू इंटू, अब आप देखो एफ डी कितना है, ठीक है, तो एफ डी है आपका फाइव, बेस है फाइव और उसके ऊपर हाइट है two, plus one by two into F C, आपका ये डायगोनल था आपका सेवन सेंटीमीटर, इसके ऊपर हाइट ये वाली फोर थी और ये वाले भी फोर थी, इन दोनों को ऐड कर दो, four plus four plus one by two into, अब इसमें देखो बेस आपका एफ बी है सिक्स पॉइंट फाइव, नीचे वाले ट्रायंगल की बात हो रही है, बेस है सिक्स पॉइंट फाइव और हाइट है टू, ठीक है। बस अब हमें इसको क्या करना है, हमारा कैलकुलेशन वाला जो वर्क है वो हमें कंप्लीट करना है। यहाँ से टू वन ज़ार टू ये कैंसिल हो गया, तो यहाँ से आंसर आया फाइव, पहली ब्रैकेट का आंसर है फाइव प्लस यहाँ से इसको देख लेते हैं कितना आएगा, one by two into seven into four में फोर ऐड करेंगे तो कितना आएगा एट, प्लस यहाँ से टू वन आर टू, तो यहाँ से आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यहाँ से अब हम इसको थोड़ा और कैंसिल कर लेते हैं, टू फोर ज़ार एट, ठीक है, तो यहाँ से फाइव आया है, यहाँ से आएगा सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट प्लस यहाँ से आएगा सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। अब हम इसको क्या कर देंगे, ऐड करेंगे, लेकिन ऐड करते टाइम आपको ये बहुत ध्यान से याद रखना है कि आप इसको ओरली ऐड ना करें, क्योंकि ओरली ऐड करोगे तो गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। तो आप इसको किसी रफ वर्क, रफ पेपर पर कर लो। तो क्या है, यहाँ से फाइव है, आप फाइव को लिखोगे फाइव पॉइंट ज़ीरो, यहाँ से ट्वेंटी एट है तो आप लिखोगे ट्वेंटी एट पॉइंट ज़ीरो, क्योंकि एक नंबर डेसिमल वाला है और दो विदाउट डेसिमल है। तो यहाँ से सिक्स पॉइंट फाइव आप इन सबको ऐड कर दो, फाइव एट और फाइव थर्टीन, थर्टीन में सिक्स ऐड करोगे नाइनटीन, तो यहाँ से आएगा थर्टी नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो आप इन सबको ऐड कर दोगे तो आपका आ जाएगा थर्टी नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब आपको इसमें आंसर में पीछे यूनिट भी लिखनी है। आपके आप क्वेश्चन में आप एक बार देखो, आपकी जो फिगर है उसमें सब जगह आपका सेंटीमीटर में है, देखो सभी साइड सेंटीमीटर में है, तो आप इसके पीछे यहाँ पर सेंटीमीटर और स्क्वायर यूनिट ज़रूर लिखेंगे, ठीक है। तो आपका सेकंड पार्ट का आंसर आ गया thirty nine point five centimetre square, ठीक है। तो यहाँ इस वीडियो में मैंने आपको सेकंड क्वेश्चन करवाया है।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें <clears throat> और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है। अगर आपको कहीं पर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछें, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और इस चैप्टर की जितनी भी वीडियोज़ हैं सभी वीडियोज़ की प्लेलिस्ट का लिंक और पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से हेल्प ज़रूर लें। Thank you so much.